Hello viewers, this is Anshu from Atech Academy. आज का हमारा टॉपिक है subtraction इन Vedic maths. आपने नॉर्मल subtraction, जो ट्रेडिशनल subtraction है वो तो की है। आज मैं आपको Vedic maths में subtraction कैसे करते हैं ये बताऊंगी। आपको subtraction नहीं करनी, करोगे आप एडिशन बट आंसर आएगा subtraction का। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको subtraction थोड़ी डिफ़िकल्ट लगती है, यहाँ से बोरो करना है फिर माइनस करना है, वो सारी प्रॉब्लम्स आज आपकी ख़त्म होने वाली हैं क्योंकि आपको करना है एडिशन और आंसर मिलेगा subtraction का। देखते हैं कैसे करेंगे। अब आपको माइनस करना है 500 में से 159। जनरली आप क्या करते हो, बोरो करोगे, 10 बनाओगे, 10 में से 9 माइनस करोगे, 1 आएगा। फिर यहाँ से बोरो किया था तो यहाँ 10 की जगह 9 रह जाएगा। तो this and this and this छोड़ दो ये सब। अब हम देखते हैं कि कैसे एडिशन से subtraction का आंसर आता है। सबसे पहले आपने ये देखना है कि ये जो नीचे नंबर है, हमेशा आपको ये मालूम है कि बड़े नंबर में से, आपको मालूम है बड़े में से छोटा माइनस होता है, ये तो मालूम है, इजी होता है ना बड़े नंबर में से छोटा माइनस करना। छोटे में से तो हम बड़ा कभी माइनस ही नहीं कर सकते, उसके लिए हम क्या करते हैं, बोरो। तो ये आपको मालूम है कि बड़े नंबर में से ही छोटा माइनस होता है, ये तो क्लियर है। चलो अब मुझे इस 9 को किसी बड़े नंबर में से माइनस करना है। 0 में से 9 नहीं मैं माइनस कर सकती, पर मैं 10 में से 9 माइनस कर सकती हूँ। तो मैं इसको 10 बनाती हूँ, 1 यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है। इस 0 को मैंने 10 बना दिया, मैंने 1 नीचे लिख दिया, 0 ऊपर पड़ा उसका, तो 10 में से 9। अब 9 को 10 बनाने के लिए कितना और चाहिए, सिर्फ 1 ही तो चाहिए। अब 5 प्लस 6 कर दो। अब ऊपर आपको बड़ा चाहिए, छोटा नहीं चाहिए ऊपर, तो ऊपर 0 की जगह 10 होना चाहिए। उस 10 का 1 आपने यहाँ लिख दिया। तो अब 6 को 10 बनाने के लिए क्या चाहिए, 4 ही तो चाहिए। ऐसे ये 2 हो गया। अब इस 2 को 5 बनाने के लिए क्या चाहिए, 3 तो चाहिए। तो that means आपके छोटे नंबर को बड़ा बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, आप सिर्फ वो लिख रहे हो, किसी को सब्ट्रैक्ट नहीं कर रहे हो, बट जो आपका आंसर आएगा वो subtraction होगा, ठीक है। अब जैसे ये 9 है, 9 को आप 16 बनाओगे, 6 तो बना नहीं सकते 9 को, क्योंकि आपको एडिशन करना है, subtraction नहीं करना है। तो 9 को 16 बनाने के लिए 16 1 6 16 ऐसे ही लिखना है आपको। 9 को 16 बनाने के लिए आपको 7 चाहिए, 9 प्लस 1 10, 10 को 4 नहीं बना सकते पर 14 बना सकते हो। तो 10 को 14 बनाने के लिए 4 चाहिए और 4 को 7 बनाने के लिए 3 चाहिए। That's it.
अब इस थ्री को नाइन बनाने के लिए सिक्स चाहिए, ये तो सिंपल है, इसमें हमने कोई ट्रिक नहीं यूज़ की। बट नाइन को फोर नहीं बना सकते, नाइन को आप क्या बनाओगे? फोर्टीन। नाइन को फोर्टीन बनाने के लिए आपको फाइव चाहिए और फोर प्लस वन फाइव, फाइव को एट बनाने के लिए थ्री चाहिए, है ना इजी। चलो एक और प्रैक्टिस कर लेते हैं। नाइन को फोर्टीन बनाना है आपको तो क्या चाहिए आपको? फाइव। नाइन को ट्वेल्व बनाना है आपको तो क्या चाहिए? थ्री। और थ्री को फोर बनाना है तो चाहिए वन। ठीक है, वन मोर क्वेश्चन। एट को क्या बनाना है? टू। नहीं, एट को क्या बनाना है? ट्वेल्व। एट को ट्वेल्व बनाने के लिए फोर चाहिए, फोर को ट्वेल्व, फोर को ट्वेल्व बनाने के लिए एट चाहिए और फोर को फाइव बनाने के लिए वन चाहिए। देखा कितना इजी था subtraction. जो आज तक आप subtraction करते आए हो, आज से आप उसे एडिशन में करोगे and you will get all the answers very easily. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको लाइक ज़रूर करना है। Thank you so much.